Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपना छोटा सा kitchen दिखाने वाली हूँ। यानी कि अभी हम लोग यहाँ नए रूम में शिफ्ट हुए हैं दस पंद्रह दिन पहले। तो छोटे से kitchen में मैंने कैसे सामान की सेटिंग की है वही मैं आज यहाँ पे दिखाऊंगी आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ बर्तन साफ़ करने वाली सिंक। ये बहुत ही गहरी बनी हुई है और ये जो क्वार्टर्स हैं ये काफ़ी पुराने बने हुए हैं, बट फिर भी बहुत अच्छे हैं, अच्छे से मेंटेन हो रखा है। ये विंडो है, यहाँ पे पानी लाने के लिए हमने वाटर कूलर रखा है और मेरे कुछ बर्तन रखे हुए हैं। यहाँ पर मैंने स्टैंड वाला नहीं लगाया है बर्तन रखने के लिए, ये छोटा वाला लिया है। और यहाँ पर देखिए ये मेरा गैस चूल्हा रखा है, यहाँ पतीले में सब्ज़ी बनी रखी है और इंडक्शन रखा है साथ में। ये नीचे वाली स्लेब है जिस पे मैं खाना बनाती हूँ। उसके बाद यहाँ पर अभी मैं आपको दिखाऊंगी, साइड में सिलेंडर रखा है और नीचे आलू, प्याज, चावल, आटा ये सब मैंने भर के रखी हूँ नीचे, आप देख सकते हैं। तो देखिए उसके बाद ऊपर वाली स्लेब में मिक्सर, कुछ मसाले वगैरह ये सब मैं यहाँ पर set की हूँ। चाय पत्ती, ज़ीरा वगैरह ये सब मैं यहाँ पे रखी हूँ। उसके बाद यहाँ पे एक छोटी-छोटी दो स्लेब पड़ी हुई हैं, ये बीच वाली है, इसके ऊपर ये है। तो यहाँ पर मैंने बॉक्सेज ही रख दिए हैं जो चाय पीने वाले कप होते हैं उनके, और कुछ दालें, चीनी, अचार वगैरह मैंने ऊपर set Kiya हुआ है। तो देखिए यहाँ पर मेरा ट्राइपॉड भी रखा है, मैं यहाँ पर वीडियो शूट करती हूँ तो यहीं साइड में रख लेती हूँ। मैं आपको एक साथ पूरा kitchen दिखाती हूँ तीनों स्लेब के साथ। तो आप देख सकते हैं थोड़ा छोटा ही है, बट जैसे तैसे मैंने इसको set करके रखा है। आ, आप बताना आपको ये कैसा लगा। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है अपना kitchen, क्योंकि जैसे छोटा है, सामान ज़्यादा है तो अच्छे से set हो रखा है। और नीचे भी टाइल्स बिछी हैं, साइड में टाइल्स लगी हुई हैं, कलर है। और ये देखिए यहाँ पे एग्जॉस्टिंग फ़ैन भी लगा है और फ्रिज के कवर वगैरह हमने ऊपर कार्टून set किए हैं, यहाँ पर जगह थी। आपको पता होगा शायद, नहीं भी पता तो मैं बता देती हूँ, क्वार्टर्स में जगह कम होती है तो इसी तरीके से मैनेज करना पड़ता है। तो कैसा लगा kitchen का टूर वीडियो आप बताना कमेंट्स करके। Thank you for watching.